दोस्तों बात करें तो यहाँ पे इंडिया के अंदर 30 से ज्यादा यहाँ पे आपको ओटीटी ऐप्स देखने को मिलते हैं, यानी कि 30 प्लस, और अगर रीजनल वगैरह मिला ले तो बहुत ही बड़ा एक नंबर यहाँ पे हो जाता है। लेकिन मेरा आप लोगों से सवाल है, इन 30 में से ज्यादा जो ऐप्स है उसमें से आपको कितनी याद है, कितनों का आप यूज करते हो? प्लीज ये बात नीचे कमेंट में बताओ, क्योंकि अभी इंडस्ट्री यही है जहां एक जमाने में hotstar ने इसकी शुरुआत करी थी, उस वक्त netflix Prime Video आपको देखने को मिले थे, और अभी हालत ऐसी कि इतनी सारी ऐप्स है लेकिन देखते आप कितने हो। और शायद लग रहा है कि जो अपना बूम था, जो ओटीटी ऐप्स थी, जो स्ट्रीमिंग सर्विसेज थी, वो इंडिया में ऑलरेडी अचीव कर चुकी है और काफी बड़ा यहाँ पे डाउनफॉल आने वाला है। अब इसके पीछे की कहानी क्या, सब कुछ के बारे में बात करने वाले हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए, इंफॉर्मेटिव लगे, सही लगे तो प्लीज लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही मजेदार और इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए। लेकिन सबसे पहले हमें मैं बात कर सकता हूं आपसे कि आखिर यहाँ पे इंडिया में जो स्ट्रीमिंग की शुरुआत है वो कब हुई थी। सच बताओ ये 2015 में हुई थी जब hotstar की यहाँ पे एंट्री होती है। और उस समय hotstar का बेसिक फंडा ये था कि इंटरनेट बेस्ड एक वेबसाइट रहेगी जहां पे हम अपने जो स्टार प्लस के शोज है वो डाल देंगे, कुछ फिल्में वगैरह डाल देंगे, और यहाँ पे जो मैचेस वगैरह होते हैं ना आईपीएल के और क्रिकेट मैचेस, ये सब यहाँ पे दिखा दिखा देंगे। इन सबसे एक शुरुआत हुई थी। फिर 2016 में इंडिया में एंट्री होती है netflix की। खास बात है कि उस समय netflix india में आज से ज्यादा महंगा हुआ करता था और उस समय यहाँ पे netflix पे सिर्फ बाहर का ही कंटेंट था, सिर्फ लिमिटेड लोग देखते थे, कुछ ज्यादा नहीं था। और फिर अमेजन की प्राइम मेंबरशिप भी 2016 में आती है और 17 तक ये इसका Prime Video सर्विस भी शुरू कर देते हैं। और उस समय यहाँ पे सिर्फ एक सिंपल सी कहानी बन गई थी कि अगर आपको इंटरनेट पे कुछ देखना है तो आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट यहाँ पे अवेलेबल है, कुछ फिल्में मिल गई, कुछ टीवी शोज मिल गए, बाहर का कंटेंट आपको देखना है जो पहले लोग यहाँ पे डाउनलोड करके देखते थे, अब वो कुछ चीजों का एक्सेस यहाँ पे इन्होंने दे दिया और कुछ लोग इन्हें इस चीज को यहाँ पे एंजॉय किया, देखने लगे। लेकिन क्या था कि पहले यहाँ पे आपकी जो इंटरनेट का जो डेटा रहता वो काफी ज्यादा महंगा हुआ करता था और हमें पता है 2016 में जब डेटा रिवोल्यूशन आया तो डेटा काफी ज्यादा कम हो गया था। मतलब खुद सोचिए कि पहले एक यूट्यूब वीडियो देखने के लिए सोचना पड़ता था कि भाई देखूं कि नहीं देखूं, भाई इसमें कितने एमबी लग जाएंगे। अभी वो जो स्पीयर होता है ना कि भैया दो वीडियो आ गए या एक सीरीज आ गई, एक दो एपिसोड आ गए, वो तो मैं देख ही सकता हूँ, वो एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी आने लग गया लोगों में कि अब लोग वो इंटरनेट पे ज्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं और उसमें से कुछ लोग ऐसे जो थोड़ा ज्यादा पैसा देके एक ऐसी सर्विस यहाँ पे ले सकते हैं। लेकिन फिर भी देखा जाए तो ये माइनर चीज ही यहाँ पे चल रही थी। लेकिन फिर मैंने एक ट्रेंड देखा अराउंड 2017 के बाद 2018 और 19 के अराउंड, उस समय यहाँ पे हो गया था कि जो ओटीटी ऐप्स थी ना वो लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए अब ये कर रही थी कि जैसे सिनेमा हॉल में कोई मूवी चल रही है ना, वैसी वो मूवी जैसी उतरे, यानी कि थिएटर के बाद जहां वो फिल्म सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी वो होगी आपकी ओटीटी सर्विसेज। यानी कि जो स्टार की फिल्में थी वो hotstar पे आ रही थी, Prime Video काफी सारी फिल्मों को ले रहा था, netflix ले रहा था। यानी कि जैसी फिल्म थिएटर से उतरे वो सीधे टीवी पर जाने की बजाय या फिर उसकी सीडी आने की बजाय सबसे पहले उनकी सर्विस पे आने लगे और लोगों को एक चीज पसंद आई और कुछ लोगों ने इसलिए भी स्ट्रीमिंग सर्विस ली थी। लेकिन असली बूम यहाँ पे 2018 में आता है जब इंडिया में एक वेब सीरीज का रिवोल्यूशन आ जाता है। अब वेब सीरीज का रिवोल्यूशन ऐसा था कि इससे पहले वेब सीरीज एग्जिस्ट करती थी, लेकिन वो एग्जिस्ट करती थी यहाँ पे आपकी सिर्फ यूट्यूब पे।
यस, यूट्यूब पे स्मॉल मिड बजट की आती थी, टीवीएफ वालों की कुछ वेब सीरीज तो सीधे सीधे उन्होंने यूट्यूब पे ही रिलीज करी थी। अब देखा तो लोगों को फ्री में देखने की आदत थी, लेकिन 2018 के बाद से आप देखेंगे तो जो ज़्यादा पैसा वो जाने लग गया वेब सीरीज और मूवीज़ के अंदर। यानी कि जो ओटीटी प्लेटफॉर्म है, चाहे hotstar की बात कर ले, चाहे netflix या Prime Video, ये तीनों ही बहुत सारा पैसा इन्वेस्टमेंट कर रहे थे और उसके अंदर एक हाई क्वालिटी कंटेंट बना रहे थे जो सिर्फ इंडिया के लिए नहीं, इंटरनेशनल लेवल तक उसे अप्रिशिएट किया जाए। इस टाइप का प्लान था और देखने सुनने में चीज़ है। और जब शोज ऐसे आए थे तो लोगों को काफ़ी ज़्यादा मजा आया देख के कि उन्हें भी कोई नई चीज़ मिली। और असली राइज यहाँ पे शुरू होता है इनका कि लोग अब अट्रैक्ट होने चलते, लोगों को उनकी फेवरेट मूवीज देखने को मिल रही, शोज देखने को मिल रहे हैं, नई नई फिल्में आ रही है, एक्सक्लूसिवली आ रही है और इस चीज में मजा भी आता है इनिशियली जब कोई चीज नई नई रहती है। और इन सब के बाद जो सबसे बड़ी चीज जो इसको ओटीटी सर्विसेज को इंपैक्ट करती है वो होता है पेंडेमिक। अब पेंडेमिक का देखो फर्स्ट चीज है तो काफी सारे लोगों को याद है कि इसके अंदर क्या क्या चीज हुई थी, और एक इंडस्ट्री इसके अंदर जो सबसे बुरी तरीके से अफेक्ट हुई थी वो थी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री, क्योंकि पेंडेमिक में मोस्ट ऑफ द थिएटर्स यहाँ पे बंद थे। 2020 में लंबे समय तक थिएटर्स यहाँ पे बंद थे और काफी सारी फिल्में जो थिएटर्स में रिलीज होने वाली थी उनको डायरेक्टली यहाँ पे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया था। और ऐसी बहुत सारी थी कि एक टाइम तो ऐसा गया था कि हर हफ्ते कोई ना कोई जो फिल्म आती थी थिएटर में वो थिएटर्स यहाँ पे स्किप करके सीधे ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आ रही थी। ये चीज थी। और यहाँ पे देखा जाए तो जितने भी ओटीटी प्रोवाइडर्स थे उनका जितना भी कंटेंट था वो सब उन्होंने यहाँ पे भरना शुरू किया, क्योंकि उन्हें मालूम था लोग यहाँ पे घर में बैठे हैं, उनको कंटेंट चाहिए, उनको एंटरटेनमेंट चाहिए और ये सबसे अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और अगर आप नंबर ऑफ एक्टिविटी देखेंगे या फिर जो सबसे ज्यादा शोज यहाँ पे जो स्ट्रीम करे गए हैं, जो काफी सारी चीजें हुई है वो पेंडेमिक के दौरान हुई थी अराउंड 2020 के अंदर। ये चीज यहाँ पे थी। और ये देखा जाए तो इनके लिए काफी बड़ा बूम था, क्योंकि इनके पास धीरे धीरे काफी सारा कॉन्टेंट आ रहा था, कॉन्टेंट दिखाने के लिए इनके पास लोग थे, लोग भी बोर हो रहे तो उनको भी नई चीजें देखनी थी, सारी चीजें परफेक्टली यहाँ पे बैलेंस थी। लेकिन सिर्फ अब तक, क्योंकि अब हम लोग ऑलमोस्ट एक पोस्ट पेंडेमिक एरा में पहुंच चुके हैं और उस एरा में एक ही चीजें नॉर्मल सी हो चुकी हैं, थिएटर्स भी ओपन हो चुके हैं, काफी सारी चीजें। और अब जितना बड़ा बूम यहाँ पे आ रहा था ना, और वो बूम यहाँ पे चला गया। और उसके काफी सारे रीजन है कि अब एक जो डाउनफॉल है वो आ रहा है। मतलब कि यही एक वो समय था जहां पे आपको 30 से ज्यादा ओटीटी ऐप्स देखने को मिली, क्योंकि हर किसी को लगा कि अगर ये कुछ ऐप्स अगर अच्छा कर रही तो हमारी ऐप भी तो यहाँ पे आके काफी अच्छा कर सकती है। लेकिन कहानी में तो बड़ा ट्विस्ट अब आने वाला था। पहली चीज जो डाउनफॉल को जो one of the key reason बन रहा है वो है इनका स्ट्रीमिंग फटीग। अब स्ट्रीमिंग फटीग एक नया टर्म है जो शायद आप यहाँ पे सुन रहे होगे, लेकिन ये एग्जैक्टली ट्रू है। स्ट्रीमिंग फटीग वो रहता है कि एक आदमी कितने शोज देख लेगा, कितनी फिल्में देख लेगा। आप हो, आप कितनी फिल्में देख सकते हो, कितनी चीजें कंज्यूम कर सकते हो, एक हद तक शोज देख सकते हो, एक हद तक फिल्में देख सकते हो, दिन भर तो बैठ के नहीं देख सकते ना, और देखते रहोगे तो खुद बोर हो जाओगे। एक हद तक चीजें देखी जा सकती है। मतलब आज के समय क्या आप लोगों के साथ भी ऐसी चीज होती है कि देखने बैठो एक दो एपिसोड के साथ मन खराब हो जाता है, फिर आप किसी और चीज पर चले जाते हो।
ये एग्जैक्टली स्ट्रीमिंग फटीग है जिससे आज के समय में इंडिया ग्लोबल ऑडियंस यहाँ पे थोड़ा जूझ रही है, क्योंकि उन्होंने पिछले कुछ समय में इतना ज़्यादा कंटेंट देख लिया है कि अब नए कंटेंट को कंज्यूम कर पाना उनके लिए मुश्किल हो गया है। और जब कोई नई और एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ आती है तभी लोग यहाँ पे इसके लिए एक्साइट होते हैं, एल्स तो यहाँ पे रोज आना कुछ ना कुछ तो यहाँ पे आता ही रहता है। दूसरी चीज़ है यहाँ पे मोबाइल डेटा के प्राइसेस। पिछले दो सालों में मोबाइल डेटा के प्राइसेस इंडिया में इंक्रीज हुए और इस समय मोबाइल डेटा यहाँ पे थोड़ा सा महंगा हो गया और जहां पहले लोग दो दो तीन तीन सिम रख लेते थे अब वो सब भी एक सिम के ऊपर आ गया, क्योंकि ऑब्वियसली यार पैसा यहाँ पे ज्यादा लग रहा है और डेटा एक जमाने में जितना सस्ता था अब वो उतना यहाँ पर रह नहीं गया है। इसके साथ ही बात यहाँ पे है कि पिछले कुछ समय में यहाँ पे OTT apps ने भी अपनी कीमतें बढ़ा दी है। ये भी एक बड़ा फैक्टर है। जहां 2020 से पहले hotstar की कीमत एक हजार रुपए होती, 2020 के बाद वो पंद्रह सौ रुपए हो गया। यहाँ पे Amazon prime video की फीस में इंक्रीमेंट आ गया। यहाँ पे सिर्फ netflix एक ऐसा एग्जाम्पल है यहाँ पे जिसने पिछले कुछ समय में अपनी कीमतों को यहाँ पे डिक्रीज किया है, क्योंकि इंडिया में उनको ग्रोथ यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही थी। उसके कंपेरिजन में hotstar और जो Prime Video वो यहाँ पे चल रहे थे। सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, इंडिया में काफी सारी एप्स और काफी सारा कॉन्टेंट है और लोगों के पास अब इतना ज्यादा टाइम नहीं कि वो यहाँ पे अब स्पेंड कर सके। इसलिए कंपनीज को भी ये सोचना चाहिए कि बैक ट्रैक करके अब ऐसा कंटेंट बनाए जो लोग को यहाँ पे अपील करे, instead of going for quantity की भर दो बहुत सारा, क्वालिटी पे फोकस करो, कुछ कम बनाओ या फिर उतना बनाओ और क्वालिटी और क्वांटिटी का मैच रखो कि लोगों को अच्छी चीज देखने को लगे। अगर मैं netflix का एग्जांपल लूं, यहाँ पे सिर्फ दो चार परसेंट ही ऐसी शोज हैं, कुछ ही परसेंटेज ऐसा जो यहाँ पे आप एग्जैक्टली यहाँ पे देख सकते हो, बाकी 90% या 95% ज्यादा चीजें यूजलेस है। Prime Video में बहुत सारी चीजें भरी हुई है, रीजनल कंटेंट भी बहुत सारा है, लेकिन उसमें भी काफी सारी चीजें यूजलेस है। Hotstar क्रिकेट मैचेस की वगैरह से चलता है और स्टार प्लस के शोज की तरह से चलता है और अब तो disney plus के साथ मार्वल वगैरह सब चलता है, लेकिन फिर भी उसमें मेजोरिटी कंटेंट ऐसा है जो शायद यहाँ पे लोग कंज्यूम ही नहीं कर रहे हैं। और एक जमाने में sony liv के भी यहाँ पे शोज वगैरह यहाँ पे काफी हिट हो गए थे, क्योंकि sony liv को भी यहाँ पे काफी अच्छी सक्सेस देखने को मिली, तो कुछ वाकई में उनके अच्छे थे, लेकिन बाद में मेजोरिटी शोज अब आ रहे वो उतने अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे। zee5 के साथ ये बहुत सारी फिल्में, बहुत सारे शोज ले आए, लेकिन एग्जैक्टली यहाँ पे नहीं चल रहे हैं। इसके साथ ही बात की जाए तो voot हो गया, ये कलर से आए थे। ऐसे हर एक ऐप जो रहती है वो इसी चीज का प्रॉब्लम से फेस कर रही है। अब आखिर अब इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या हो सकता है? देखो सिंपल से सॉल्यूशन है। पहला सॉल्यूशन तो यहाँ पे Amazon Prime Video ने किया था, वो किया था यहाँ पे जो Prime Video चैनल होते हैं, यहाँ पे क्या किया कि प्राइम सर्विस के अंदर आप कुछ एक्स्ट्रा पैसा देंगे तो आप दूसरी जो OTT apps होती है जैसे डिस्कवरी प्लस हो गई या कोई और हो गई, उसका आपको सब्सक्रिप्शन दे दिया जाएगा। ये वो ऐप्स होती है जिनका लोग इंडिविजुअल जाके लेना पसंद नहीं करते, जैसे कि लायंस गेट प्ले का कितने लोग अलग से जाके लेते होंगे। इससे बेटर ये है ना कि कहीं आपको कोई बंडल ऑफर मिल जाए और वहां पे आप चले गए और एक दो चीज आपको देखने तो आपने वहां जाके देख ली। ऐसे जियो के साथ भी है, जियो फाइबर के साथ वो बंडल ऐप्स देते हैं जिसके अंदर आपको बाकी सारी OTT apps का खर्चा नहीं उठाना, आपको बंडल तरीके से मिल गया और उसके अंदर किसी में अगर कुछ चीज़ अच्छी आई तो आपने जाके ले ली। इसके बाद यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि कोई पर्टिकुलर ऐप पे कोई पर्टिकुलर शो है सिर्फ उसी के लिए भी साल भर का सब्सक्रिप्शन लो, ये चीज यहाँ पे अखरती नहीं है लोगों को। तो ये एक स्मार्ट सॉल्यूशन है कि बंडल कर दो डील्स और उसके बाद लोगों को दे दो, ताकि लोगों को भी ऐसा लगे कि उनके ऊपर इतना फाइनेंशियल प्रेशर नहीं पड़ रहा। इसके साथ ही यहाँ पे थोड़ा इंप्रूवमेंट करने के लिए zee5 ने जी प्लस जैसी सर्विस शुरू करी थी, जहाँ पे वो मूवी रेंटल दे रहे थे कि जो फिल्में थिएटर से उतर के आ रही है वो डायरेक्टली यहाँ पे पहले रेंटल सर्विस की तरीके से चलाए। Prime Video ने भी रेंटल सर्विस शुरू करी। अब ये वो फिल्में जो थिएटर से उतर के आती उनको पहले यहाँ पे रेंटल सर्विस में चलाता है, उसके बाद एक महीने के बाद अपने यहाँ पे डालता है। इससे बेनिफिट ये मिल गया कि लोग जिन्होंने प्राइम मेंबरशिप ले रखी है वो लोग सोचेंगे चलो ये फिल्म अच्छी है, चलो थोड़े पैसे देके चलो ये फिल्म भी ले लेते हैं। रेंटल सर्विस कोई नई चीज नहीं है, बहुत सारी वेबसाइट इंडिया में बहुत पहले से चला रही थी, बस उसको मॉडिफाई करके यहाँ पे ले आए। वहीं बात करें netflix की, तो netflix अब रीजनल कंटेंट के ऊपर थोड़ा फोकस करने लग गया और अपने प्राइसेस यहाँ पे कम कर दिए हैं। और इसके साथ ही बात है कि यहाँ पे कुछ फ्री प्लेटफॉर्म्स भी अवेलेबल है, mx player tv जैसे, जो कि एड सपोर्टेड है, तो शायद जो लोग किसी का पैसा नहीं दे सकते उन लोगों के लिए एक फ्री ओटीटी प्लेटफॉर्म मिल जाए जहां पे कुछ चीजों को वो लोग एंजॉय कर दे, बदले में कुछ एड देख ले। वो भी एक जो नया फ्रीमियम मॉडल, जो एड मॉडल होता है, वो यहाँ पे देखने को मिल गया। अब मैं आपको बता सकता हूँ कि इंडिया में फ्यूचर में क्या होगा। फ्यूचर में रहेगा कि काफी सारी जो ओटीटी ऐप्स है वो इंडिया में बंद हो जाएंगी, सिर्फ 10 से कम ही आपको देखने को मिलेंगी, और काफी सारी जो छोटी छोटी ऐप्स है वो बड़े बड़ों में मर्ज हो जाएंगी। लेकिन कुछ जो मेजर ऐप्स है वो यहाँ पे रहेंगी। Hotstar अपने क्रिकेट मैचेस के लिए रहेगी, netflix बहुत बड़ी, Amazon Prime Video बड़ी, ये सब तो एग्जिस्ट करेंगे। sony liv इसलिए एग्जिस्ट करेगी, सोनी चैनल है, voot इसलिए क्योंकि कलर्स है, zee5 इसलिए क्योंकि पूरा जी नेटवर्क है। ऐसे जो बड़े बड़े नेटवर्क जो जुड़े हुए हैं वो सब आपस में बड़े बड़े एग्जिस्ट करेंगे, लेकिन काफी सारे जो छोटे छोटे हैं ना वो सब आपस में मर्ज होते चले जाएंगे, इन्हीं के अंदर ही कहीं ना कहीं इंक्लूड हो जाएंगे। इवन टीवीएफ का काफी अच्छा एग्जाम्पल है। टीवीएफ की एक जमाने में टीवीएफ प्ले खुद की एक ओटीटी ऐप सर्विस थी जिसके अंदर वो अपने शोज वगैरह एक्सक्लूसिवली दिखाते थे, लेकिन क्या हुआ आखिर में वो उन्होंने टीवीएफ प्ले पे कंटेंट डालना बिल्कुल खत्म कर दिया। इसकी जगह वो netflix से, Prime Video से जाके जुड़ गए, जहां पे अब उनके लिए शोज बनाते हैं। मतलब एक जमाने में टीवीएफ के शो यूट्यूब पे आते थे, फिर उनकी वेबसाइट पे आते थे, अब सीधे Prime Video पे आते हैं, आप खुद देख सकते हो। तो इस टाइप का एक चीज आपको बहुत देखने को मिलेगा। और at the end of the day India में अब जो बाढ़ आ गई थी ना कंटेंट की और जो स्ट्रीमिंग ऐप्स की, ये बहुत कम आने वाली है और एक स्टेबिलिटी आपको देखने को मिलेगी। ये कुछ चीजें हैं यहाँ पे, लेकिन ऑब्वियसली जो पीक इन्हें देखना था वो शायद ऑलरेडी लोग देख चुके हैं। अब जो डाउनवर्ड ट्रेंड होता है ना वो शायद काफी सारी ओटीटी ऐप्स यहाँ पे फेस करें। तो ये सारी कहानी होती है यहाँ पे स्ट्रीमिंग ऐप्स की। आप लोग इस बारे में क्या ओपिनियन है, क्या सोचते हो, कौन कौन सी ऐप्स यूज करते हो, ये बात मुझे नीचे कमेंट में बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट वन में। Good bye.